घर में जो है पूरा पानी इधर से मतलब सेत रहा, मतलब पानी जो है ना अंदर आ जा रहा है इधर पूरा, इधर इधर पूरा मतलब पूरा पानी ही पानी इधर आप देख सकते हैं। देखिए इधर जो है पूरा पानी ही पानी पूरा भर चुका है, पूरा इधर मतलब भीग चुका है। दोस्तों यहाँ देखिए ये जंगल से लाया गया है खुखड़ी, पूरा भी मतलब धोआ गया है इधर। और ये देखिए खुखड़ी है, तो आज बनने वाला है इसका सब्जी। यहाँ पर देखिए पूरा बन चुका है ये mushroom यानी। तो हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग, आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए आज के इस ब्लॉग को स्टार्ट करते हैं। तो अभी सुबह बज रहे हैं करीबन 10, तो आज का ब्लॉग हम यहीं से स्टार्ट करते हैं।
A few inches later.
बारिश का नज़ारा, अभी बारिश बहुत हो रहा है क्योंकि सुबह से अभी बारिश होते रहा है और अभी बारिश का मौसम बहुत चल रहा है। इतना बारिश हो रहा है कि मतलब पूरा घर में पूरा पानी भर गया। चलिए दिखाते हैं, अभी घर की ओर चलते हैं और दिखाते हैं घर का क्या अभी मौसम मतलब हाल हो चुका है। तो इधर देखिए पूरा अभी घर में जो है पूरा पानी इधर से मतलब सेत रहा, मतलब पानी जो है ना अंदर आ जा रहा है इधर पूरा, इधर इधर पूरा मतलब पूरा पानी ही पानी इधर आप देख सकते हैं। देखिए इधर जो है पूरा पानी ही पानी पूरा भर चुका है, पूरा इधर मतलब भीग चुका है। और इधर अपना जो टीवी था, और टीवी के सामने भी यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी जो है पानी की वजह से यहाँ पर भीगता है। देखिए इधर भी पूरा भीग ही जा रहा है, तो इसीलिए सारा चीज़ अभी इसको बंद कर दिए हैं। अभी खाना बन रहा है इधर देखिए चूल्हा में भी अभी खाना बन रहा है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर चढ़ा हुआ है पिट्ठा, मतलब अपना घर तरफ बनाए थे पिट्ठा, रात में कल पीठा बना था, तो उसी को अभी थोड़ा गर्म कर ले रहे हैं, तो पानी डाल दे रहे हैं ताकि जले नहीं। तो ये रात में ही बना था और इसको चला देते हैं, खाना खाने के लिए हो जाएगा। चलिए इसको गर्म कर लेते हैं थोड़ा। तो ये आटा का बनता है दोस्तों, ये जो पीठा है आटा का बनता है। तो चलिए इसको थोड़ा गर्म कर लेते हैं और देखते हैं कैसा टेस्ट अभी लगता है। रात में ही बना था, रात में काफ़ी टेस्टी लगा था। तो अभी इसको देते हैं ढक, ठीक है, तो ढक देते हैं ताकि ये बढ़िया से पक जाए। और अभी पकना स्टार्ट हो चुका है, तब तक के लिए अभी थोड़ा पक जाएगा। और अभी देखिए बारिश भी बहुत तेज़ हो रहा है और मेरा बैटरी भी मतलब अभी ज़्यादा चार्ज नहीं
तो साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
मोबाइल का, तो भी मैं अभी ब्लॉग शूट कर ले रहा हूँ क्योंकि लाइन था तो थोड़ा चार्ज कर लिए। तो ब्लॉग भी थोड़ा कंटिन्यू रहना चाहिए, वो भी बढ़िया रहेगा।
अच्छा।
तो यहाँ देखिए टमाटर उबाला गया है, यह जो टमाटर है उबाल के यहाँ पर इसका चटनी बनाने वाले हैं। तो यहाँ टमाटर पूरा उबल चुका है, तो इसका चटनी बनाएंगे और खाएंगे इसको रोटी के साथ। तो दोस्तों अभी तो बारिश बहुत तेज़ हो रहा है हम लोग के घर तरफ। आप लोग के गांव की ओर या शहर की ओर अभी बारिश हो रहा है कि नहीं, आप बताइएगा ज़रूर, क्योंकि हमारे गांव की ओर तो अभी बहुत बारिश हो रहा है, मतलब बारिश तो कुछ कहना ही नहीं, इतना बारिश हो रहा है कि पूरा घर मतलब पूरा पानी ही भर जा रहा है।
दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर है पीठा और यहाँ है रोटी और ये है चटनी। तो चलिए पीठा रोटी खा लेते हैं और इधर चटनी भी है। तो दोस्तों ये सब अभी खा लेंगे, उसके बाद हम ब्लॉग को फिर कंटिन्यू करेंगे। तो दोस्तों अभी नाश्ता कर लिए थे, रोटी चटनी और जो पीठा बना हुआ था वो तो अभी नाश्ता कर लिए कंप्लीट। यहाँ देखिए ये जंगल से लाया गया है खुखड़ी, पूरा भी मतलब धोआ गया है इधर। और ये देखिए खुखड़ी है। तो आज बनने वाला है इसका सब्जी और दिखाएंगे आपको वीडियो में कैसे बनता है अपने गांव में ये जो है खुखड़ी किस प्रकार से तैयार किया जाता है वो बनेगा। तो देखिए अभी वाइट और ब्लैक कलर का यहाँ पर दिख रहा है ये। दोस्तों यहाँ पर अब प्याज और तेज पत्ता और 2-3 मिर्चा डाल दिया गया है, जो कि अपना बनने वाला है mushroom यानी खुखड़ी। अब बनाएंगे इसमें इस कढ़ाई पे, आप देखते रहिए। तो दोस्तों अभी mushroom बन रहा है और अभी बारिश जो है लगातार होते रहा है। तो अभी लगभग बज चुके हैं 12 और बारिश अभी स्टार्ट ही हो गया फिर से। मतलब आज पूरा दिन भर, मतलब 4-5 दिन से अभी इधर लगातार बारिश हो रहा है हमारे गांव तरफ और भी शहरों तरफ भी हो रहा होगा, लेकिन इधर तो लगातार अभी 4-5 दिन से बारिश स्टार्ट ही है। तो चलिए आगे का प्रोसेस देखते हैं mushroom कैसे बन रहा है, ठीक है। तो दिखाते हैं आपको mushroom कैसा बना है अभी तक। खुखड़ी डाला गया है इसमें, जो कि इसको हल्का तला जाएगा, मतलब भूंजा जाएगा बढ़िया से। इसको भूनने के बाद इसमें मसाला डलाएगा। तो चलिए इसको बढ़िया से चला उला के और भूंज लेते हैं।
तो यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं, यहाँ पर उबलना शुरू हो चुका है और ये अपना मीडियम तापमान में उबलता दिख रहा है आपको, ताकि ये बढ़िया से पके और ये पकना स्टार्ट हो चुका है।
तो दोस्तों अभी देखिए खुखड़ी जो है उबलना शुरू हो चुका है और जो कि इसमें हम लोग पानी ज़रा सा भी नहीं दिए हैं, जो कि इसमें पानी थोड़ा सा भी नहीं दिया क्योंकि ये बरसाती है तो इसमें थोड़ा पानी आ जाता है इस तरह और ये पानी सोख जाएगा। उसके बाद से ये जो है mushroom आपका बन के तैयार होगा, ठीक है। और इसमें मसाला वसाला अभी तो नहीं दिए हैं, तो मसाला डालेंगे उसके बाद ये बन के बढ़िया से रेडी रहेगा। तो अभी इसको ढक देते हैं ताकि ये बढ़िया से पक जाए और बढ़िया से ये सीज जाए, मतलब जितना भी है mushroom ये थोड़ा गल भी जाएगा। चलिए इसको ढक देते हैं। तो दोस्तों अब इसमें मसाला डाल दे रहे हैं ताकि इसका जो है सारा पानी भी सूख जाएगा और ये अच्छी तरह से पक भी जाएगा। तो यहाँ मसाला पूरा डाल दिया गया है। अब इसको बढ़िया से चलाने के बाद अब ये बढ़िया से सूख भी जाएगा इसका पानी और बन के रेडी रहेगा। और इसमें लास्ट में नमक डालना जाएगा ताकि टेस्ट इसका बढ़िया रहे।
तो अब दोस्तों इसमें अब गरम मसाला डाल दे रहे हैं ताकि बढ़िया से और भी इसका टेस्ट बढ़ जाए। तो इसमें गरम मसाला अपने स्वाद अनुसार इसमें डाल देते हैं और बढ़िया से इसको पकने देते हैं। दोस्तों अब इसको ढक दे रहे हैं ताकि ये बढ़िया से पके। तो चलिए 10 मिनट के लिए इसको पकने देते हैं और उसके बाद ये कैसा पकेगा देखते हैं। तो इसमें अब नमक डाला गया है और ये खुखड़ी अब बन के रेडी हो गया है और जितना इसका पानी था सब सूख गया है और ये सीज भी गया है, पूरा उबल के पूरा सूखा भी है।
कुछ देर में तैयार हो जाएगा।
यहाँ पर देखिए पूरा बन चुका है ये mushroom यानी खुखड़ी, यह पूरा बन चुका है और जितना भी इसका पानी था सूख चुका था और यहाँ पर इसका सेंट भी बढ़िया आ रहा है।
तो दोस्तों आशा करते हैं कि ये ब्लॉग आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं फिर से एक अलग ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।